अगर आप भी अक्सर अपने बच्चों के साथ ट्रेन में सफर करते हैं तो आज का ये वीडियो खास कर आप के लिए हैं क्यूंकि अगर आप भी बच्चों के साथ सफर करते हैं तो रेलवे आपको एक सुवधा बिल्कुल ही मुफ्त देंता है जी हाँ आपने सही सुना रेलवे की तरफ से मिली जानकारी के नुसार रेलवे ट्रेन में सफर करने वाले पान साल के उम्र के बच्चों से टिकेट नहीं लेतने वाला है यानि कि अब ट्रेन में सफर करने पर बच्चों के लिए एक एक्स्ट्रा सीट दी ज़ा रही है वो भी मुफ्त सीट को ही बेबी सीट का नाम दिया गया है राहत की बाद यह है कि कई ट्रेरों में बेबी सीट नाम से ये काम शुरू भी हो चुगा है इसमें अब तक कई महिलाओं ने ट्रावल भी कर लिया है आपकी जुआनकारे के लिए आपको बता दे कि 5 साल से छोटे बच्चों के लिए कोई भी टिकेट नहीं लगता है और रेलवेस के लिए साफतोर पर मना भी कर चुका है लेकिन अब आपको ये सुबधा काफी लाब पहुच्छाने वारी है खासकर महिलाओं को इससे काफी फायदा मिलने वाला है ये सुबधा होने का प्रमुखकारन ही यही है कि अब जो भी महिलाएं किसी भी बच्चे के साथ यात्रा करती है और फिर भी उनको सीट नहीं मिलती है तो अब वो बेबी सीट के जरीए ही बच्चों के साथ आराम से यात्रा कर सकती है वरतमान समय में ये सुबधा सभी ट्रेनों में नहीं है लेकिन उमीद है कि जल्दी ये सुवधा धीरे-धीरे करके ही सही सभी ट्रेनों में उपलब्ध हो जाएगी रेलवे टिकेट में ही बेबी सीट नाम से आपको टिकेट अपक्रेड करना होगा वो भी बिना किसी अतरिक्त शुल के वरतमान समय में 5-12 साल के बच्चों का टिकेट सफर के कुल कीमत से आधा लगता है और ये सुवधा यकीन अना आपको भी काफी फायदा पहुचाने वाली है आपकी जुआनकारे के लिए आपको बता दे कि हाली में रेलवे ने बच्चों को होने वाली समस्याओं को धियान में रखते वे बेबी बर्थ की शुरबात की थी जिसमें की मा के छोटे बच्चे बगल में ही बिना किसी दिक्कत के सो सके इसके लिए भारती रेलवे ने महिलाओं के लिए आरक्षित नीचे के बर्थ के साथ बेबी बर्थ की ववस्था भी की है दरसल ट्रेन में सफर के दारान महिलाओं को होने वाली समस्या को देखते वे सीट के साथ ही बेबी बर्थ बनाए गया है महिला के लिए आरक्षित नीचे की बर्थ के साथ बच्चे के बर्थ की विवस्था की गई है हाला कि अब यह सुवधा सभी ट्रेनों में नहीं शुरू हुई लेकिन जल्द ही उमीद है कि अब सभी ट्रेनों में इसे शुरू कर दिया जाएगा ऐसे में अब आप रेलबे टिकेट में ही बेबी सीट नाम से आपको टिकेट अपग्रेड करने की सुवधा मिलने वाली है वो भी बिना किसी अधरिक्त शुलक के जिस से यात्रियों को आने वाले समय में और ज्यादा सहूलियत होगी साथ ही अब लोगों के ट्रेन का सफर खासकर कि उन महिलाओं के ट्रेन का सफर बेहधी आराम दायक होगा जो बच्चों के साथ ट्रैवल करती है इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही तब तक के लिए धन्यवारत है